तो चले दोस्तों, जोग्रफिक का जितने भी महत्पुन प्रशन हैं सभी प्रशन को लेकर आ गया हूँ, जितने भी प्रशन हैं सभी एकजाम से रेलेटेट है तो अब प्रशन को बारे के यसले देख लीजिए है सर्दार सरोबर परियोजिना किस नदी पर इस्थित है पर सब्सक्र सब्सक्राइब गयिता से किस नदी की जल उपयोगीता सबसे अधिक है इन convene की जल उपयोगीता सबसे अधिक है यह गंगा नदेग से ज़्यादा जल किसी का भी उपयोगी तर नहीं है, अपसन नमर सी आपका राइट एंसर हो जाएगा, नेक्स्ट एंप हम लोग जो कोस्चन है, इंद्रा गांधी नहर, इंद्रा गांधी नहर कमान छेत्र में सतत पोस्निय विकास के लिए इन में से सबस सबसे लंबी नदी कौन सी है, क्या बोटर कोस्टन है, भारत के सबसे लंबी नदी कौन सी है, यह ज़िए आपका गंगा, भारत के सबसे लंबी नदी हो गई, गंगा इसमें है, नेक्स्ट कोस्टन हम लोग के पास है, निमनी में से जल किस परकार का संसादन है, तो जल एक तो नेश्ट में बता रहा है की नीमने लिखित नदियों में से देश में किस नदी से सबसे ज़्यादा फुनहापुर्तियों की भौम जल संसादने ते अब सभी जानते हैं इसका सिन निम्न मेंसे किस राज में उसके क्रिस्ति छेत्र का अधिक्तम प्रतिस्त नहर सिजाई के अंतरकत आता है। ठीक है, question का समझ लिजिए, इसका राइटन सोजे आपका उत्तर परदेश, ठीक है। Next यहां पर में क्या question है? Next में नागार्जुन सागर प्रियोजिना किस नदी पर है? Question क्या बतारा है, नागार्जुन सागर प्रियोजिना किस नदी पर इस्तिती है? यह होगा आपका क्रिस्ना नदी पर इस्तिती है। नेक्स्ट में नीम्ण लेकित राज्यों में किसमें छीराकुन्ड परियोजना वस्थित है क्या है उस्थित है यह है उरिसा में हैं न concern में कुण सी फसल नहीं बॉई जाती है इसार कोन सी फसल सुस्क रितु में, सुस्क जो मतलब क्रिसी में नहीं बोह जाती है, ठीक है, तिसमें आपका गन्ना होगा आपका राइट अंसर, ठीक है, नेक्स्ट में क्या बुट रहा है कि खरीफ हसल की क्रिसी रितु क्या है, यानि जो खरीफ हसल है, वो किस रितु में होती है, ठीक है, हूँ हजेग आपका जूल से September के वैजमें कौन सा होगा June से September के वीच नेक्स्ट यहां पर question कि ब्राचिल के काफिवगान को क्या कहा जाता है उसको कहा जाता है फैज़न्डा क्या कहा जाता है फैज़न्डा ठीक है सबसे पहले चीज़ में काम करते हैं उसके बाद नेस्ट इनों के क्या question देखते हैं नेक्स्ट में है चावल धन की खेती संबन देते हैं चावल जो हुई हो किस से संबन देते हैं तियों जगा अपका चांदी के लिए यह विख्यात क्यों है चांदी के लिए नेक्स्ट यह पर है निमनी में से कौन एक रहसेदार फसल नहीं है तिन में से कौन सा एक रहसेदार फसल नहीं है तो रहसेदार फसल हो जाएगा आपका यह कौफी कौफी आपका रहसेदार फसल नहीं है उसके बाद हैं अंगूर की खेती को क्या कहते हैं क्या बोटर कोस्ट झाल झाल, झाल, जब सकते और शोड़ा हैं